अब देखो, जो भी आपको जेन्युइन चीज लगी है ना, ठीक है, सबसे पहले सुरेंद्र सिंह जी मैं आपका फीडबैक जानना चाहता हूं, और फीडबैक में आप मुझे ये बताइए कि सबसे पहले तो जो मेरे पढ़ाने का तरीका है वो कैसा लगा, फिर उसके बाद में आपको बताना है, नहीं उसके बाद में आपको बताना है कि जो कोर्स है ना, यहाँ पे Technical Analysis और उसके बाद में जो हमारा प्रोफेशनल ट्रेडिंग और उसमें जो डायमंड गेट स्ट्रेटजी है वो आपको किस तरीके की लगी और किस लेवल की लगी और किस टाइप से आपको रिसर्च करवाती है।
जी सर। सर सर
और फिर आपको बताना है कि आपका जो व्यू चेंज हुआ है ना कि इस टाइप से भी रिसर्च करते हैं, इस टाइप से भी सोचते हैं, मार्केट को इस टाइप से भी देखते हैं, वो कैसे चेंज हुआ, वो आपको कैसा लग रहा है और कोर्स आपको कैसा लगा, ये बताओ थोड़ा सा, सब लोगों को यही बताना है।
सर पहले जी सर सर सबसे पहले तो ये कि मैं पहले ये मैं पहला कोर्स नहीं है सर, ये मेरा तीसरा कोर्स है। तीन दो अलग अलग कोर्स पहले मैं कर चुका हूँ जी सर किसी और से।
अच्छा अच्छा, ठीक है।
तो जो उन्होंने बताया, मतलब जो आपने बताया वो उन्होंने अब तक नहीं बताया था। और दूसरा, जिस जैसे आपने सिखाया कि मतलब जितनी कोशिश आपने की सिखाने की उतनी उन्होंने नहीं की सिखाने की।
हम्म हम्म
मतलब मेरे को जो लगा, हाँ, और बाकी उन्होंने की होगी अपनी तरफ से, लेकिन मेरे को जो लगा वो मैं अपनी तरफ से बता रहा हूँ कि हाँ, क्योंकि मैं थोड़ा कम पढ़ा लिखा हूँ सर।
हम्म हम्म हाँ हाँ।
<laughs> तो इस वजह से मेरे को आपका ज्यादा समझ में आया और लगा भी ऐसा कि आपने कोशिश ज्यादा की है समझाने की और सिखाने की।
हम्म हम्म हम्म। हाँ, कोर्स का आपको कैसा लगा जो आपको मैंने बताया ना कि ये सब चीजें जैसे जैसे मैंने चार्ट, हर एक चार्ट लेकर के आपके सामने आया, हर एक चार्ट मैंने दिखाया, लाइव चार्ट पकड़ पकड़ के मैंने रिसर्च करके आपको दिखाई है।
जी
उन चार्ट्स में आपको दिख रहा है कि वो चार्ट चल रहे हैं और आपके आप खुद रिसर्च करोगे तब भी ऐसा ही होगा, लेकिन आपको सिर्फ और सिर्फ मेहनत करनी होगी।
जी
तो वो जो हमारा डायमंड गेट स्ट्रेटजी है वो आपको किस लेवल का लग रहा है कि उससे किस टाइप की रिसर्च की जा सकती है,
सर सबसे मेन वो तो अभी तक किसी ने कुछ बताया नहीं था उसके बारे में, सबसे मेन चीज ही वही है सर।
तो आपको क्या लग रहा है कि वो चीज के ऊपर आप मास्टरी कर लोगे ना तो आप किस टाइप का पैसा कमाओगे?
वो वो आ गया तो सर, तो फिर तो कामयाब है सर मार्केट में फिर तो।
वो आज नहीं है, वो आज नहीं, ये मार्केट क्या है, एक पजल है, ठीक है।
फिर तो जॉब आप सब छोड़ देंगे। जॉब छोड़ देंगे सर फिर तो।
जो भूल भुलैया होता है ना, जो भूल भुलैया होता है ना, उसमें निकलने का क्या होता है, एक ही रास्ता होता है, ठीक है।
हम्म, जी सर,
और वो निकलने का रास्ता एक ही है, तो वो अगर यहाँ पे आप भी निकलोगे लेकिन उसमें बहुत टाइम लगेगा, लेकिन आपने किसी से सीख लिया कि वो भूल भुलैया में निकलना कैसे है, ठीक है, तो आप निकल जाओगे।
जी सर।
तो वो ही एक चीज है कि यहाँ पे आपने जो सीखा है ना वो भूल भुलैया का रास्ता सीखा है और वहां से आपको निकलना है, प्रैक्टिस आपको करनी है बस। मैंने पूरी चीज आपको बताई है, जो चीज मैंने अब तक जो की है ना वो जो मेरे को जो पता थी ना अब तक, वो चीजें मैंने आपको सब चीजें बताई हैं। अब आपको सिर्फ ये करना है कि थोड़ा सा मेहनत तो देखो आपको करनी पड़ेगी। हर एक चीज तो देखो मैं यहाँ पे मेरे दिमाग में तो हर चीज है, मैंने हर एक चीज अंगुलियों पे कर रखी है। अब वो चीज आपके होगी तो आप उसको अप्लाई भी करोगे। हाँ, हो सकता है कि आपको हंड्रेड परसेंट ना हो, फिफ्टी परसेंट कर लो, सिर्फ और सिर्फ डायमंड गेट स्ट्रेटजी के ऊपर ही आप बेस्ड हो जाओ तो भी आपकी नैया पार है। ठीक है, तो भी आपकी नैया पार है।
जी सर।
तो आपको फाइनली आप कुछ बोलना चाहोगे, एक दो वर्ड <laughs> जो भी हमारे कोर्स के रिगार्डिंग और मेरे रिगार्डिंग।
सर यही है सबसे मेन चीज तो कि बस सर मुझे तो लगा कि औरों ने इतनी ज्यादा कोशिश नहीं की जितनी आपने ज्यादा कोशिश की सिखाने की।
और वो तो अभी और रहेगी, छोड़ेंगे थोड़ी ना आपको अभी, छोड़ेंगे नहीं आपको भी।
ये मेरे लिए <laughs> मेन यही तो मेन मेरी तरफ से यही है कि आपने ज्यादा कोशिश की सिखाने की, हमने की नहीं की ये एक अलग मैटर है, लेकिन आपने हमसे ज्यादा कोशिश की सिखाने की, बस ये सबसे प्लस पॉइंट है मेरे लिए तो।
हम्म हम्म ठीक है, ठीक है, तो आपको सीखना है, थोड़ा मेहनत करना है। देखो हीरा लाल जी, अब आपके ऊपर मैं आता हूं, आप अपना फीडबैक दीजिए थोड़ा सा, कैसा तो कोर्स लगा, किस टाइप का जो यहाँ पे समझाने का वे है वो कैसा है, और मेरा मेहनत जो कोई कमी है वो भी बता सकते हो आप, और जो हमारी डायमंड गेट स्ट्रेटजी है उसके बारे में जो भी चीज बोलना चाहते हो वो भी आप बोलो।
जी सर।
हाँ सर, कोर्स बहुत अच्छा रहा और मार्केटिंग जानने का पता चला कि हाँ ऐसे भी काम होता है। बस पहले किसी ने बताया तो शेयर लिए, लेकिन अब ये पता चला कि खुद से भी ले सकते हैं, ये चीज हुई, कंफर्म हुई।
हाँ, खुद से कर सकते हो।
हाँ वो चीज कि कैसे ले सकते, क्या देखते हैं, क्या देख के लेना है, कहाँ लेना है, ये थोड़ा सा आइडिया आया। इसके बावजूद जो आप- अपन ने आपके साथ में जो हमने चार्ट देखे पुराने, तो उसका पता चला कि क्या इतने कितने बड़े बड़े इस टारगेट भी लिए जा सकते हैं।
हम्म हम्म, राइट।
अभी जो आपने रिलायंस का बताया, एचडीएफसी बैंक का बताया, तो कंफर्म हुआ कि हाँ रियल बहुत आगे बढ़ सकते हैं इसके साथ में, अगर थोड़ी मेहनत और कर सके। और आपका जो सिखाने का तरीका था हिंदी में, कि इंग्लिश तो बहुत हमारे थोड़ा आती नहीं है, जो हिंदी में सिखाया वो बहुत अच्छा लगा और अच्छे से हम कवर भी कर लिया।
बिल्कुल बिल्कुल, बहुत ठीक है, अच्छी बात है। आपको सिर्फ अब क्या करना है, जो चीज सीखी उसके ऊपर आपको प्रैक्टिस करनी है, और प्रैक्टिस करोगे तो आपका हर एक चीज है वो यहाँ पे अप्लाई भी होगा, अप्लाई करना भी आएगा, और उसके अंदर कुछ कुछ चीजें आपको नई भी सीखने को मिलेंगी।
जी सर।
ठीक है, मार्केट क्या है, ऑलवेज इसके अंदर स्टूडेंट बन के रहना पड़ता है।
हाँ।
और स्टूडेंट बन के रहोगे तभी आप यहाँ पे क्या करोगे, पैसा कमाओगे।
जी सर।
इसका आप टीचर बनने की कोशिश करोगे ना तो वो आपको टीचर नहीं बनने देगा।
हाँ।
ठीक है, तो हाँ।
नहीं नहीं, इसका जो जो ये अपनी डायमंड कैट स्ट्रेटजी है ना, ये भी मुझे बहुत बहुत अच्छी लगी कि ज्यादा कुछ देखने की जरूरत नहीं कि कहाँ है वहाँ।
हम्म हम्म। ये तो ये तो मतलब डायमंड क्यों नाम निकाला है, ये तो महान है एक तरीके से।
सिंपल सी, हाँ हाँ, सिम, सिंपल सी चार पांच चीजें देखनी है और बस अपन काम जैसे ऑफिस के साथ साथ भी ये काम कर सकते हैं इजीली, कोई प्रॉब्लम नहीं है।
बिल्कुल बिल्कुल, कभी भी एकदम सिंपल। और आपको मैंने बहुत सिंपल तरीके से किया है मेरी तरफ से।
हाँ
मैं आपको करना चाहूं तो मैं भी बोल सकता हूं, ऐसा कुछ नहीं है, मैं जो भी है मैं प्रोफेशनल तरीके से बोल दूंगा, लेकिन एग्जैक्टली यहाँ पे चीज क्या होनी चाहिए कि आपको समझ में आनी चाहिए।
हाँ, बिल्कुल सर। नहीं नहीं सर आ,
ठीक है, वो समझ में आपके आनी चाहिए, क्योंकि आपने पैसा दिया है, आप यहाँ पे सीखने के लिए आए हो, तो आपको समझ में आना चाहिए, मेरे बोलने से नहीं है।
जी सर।
आपको क्या चीज समझनी है वो आनी चाहिए। ठीक है, चलो फिर अब आर्यन जी के साथ में आते हैं।
जी सर।
आर्यन जी आप बताइए कैसा लगा कोर्स और
अ, सर सबसे सबसे पहला सबसे पहला तो बोलो जो मीडियम था मतलब हमारा कम्युनिकेट का जो लाइव सेशन, पहले लगा था कि लाइव सेशन में मतलब थोड़ा टाइम जाएगा ऐसा, लेकिन अब पता चल रहा है कि लाइव सेशन से ही मतलब अच्छा मजा आया, क्योंकि वीडियो का तो मतलब ऐसे भी वीडियो तो कई जगह पे मिलते हैं तो कोई देखता नहीं है। एंड कोर्स की बात करूँ
हम्म हम्म।
जी सर।
तो मेरा तो मैंने इससे पहले यूट्यूब पे भी देखे हुए थे, लेकिन यूट्यूब का तो चलो वहाँ पे तो उतना कंटेंट मिलता भी नहीं है, लेकिन आपका सिखाने का तरीका स्पेशली कंटेंट एंड जो डायमंड का स्ट्रेटजी जैसे हीरालाल जी ने अभी बताया कि मतलब उसमें कुछ ज्यादा देखने की जरूरत ही नहीं है। जैसे कि अगर मैं बात करूं, मैं मेरे फादर भी करते हैं तो मैंने उनको भी बताया कि सिंपली ऐसे लाइन देखनी है सिर्फ, तो भी उनको नॉर्मली ऐसे पता चल जाता है अभी तो।
हम्म हम्म हम्म।
तो वो बहुत अच्छी लगी एक तो।
और जो और आप ये बताइए कि जो डायमंड गेट स्ट्रेटजी है ना, इसके ऊपर आपने मास्टरी कर ली, तो क्या फिर और चीजें करने की जरूरत है क्या आपको?
सर
और चीजें ये अगर इसके ऊपर भी आप करते हो ना,
सर मास्टरी तो क्या सर अभी अभी तो जैसे बताया कि आप मतलब उतना टाइम नहीं हुआ है, मास्टरी के तो बात नहीं है, लेकिन दो तीन दिन में भी जितना अप्लाई किया है ना, रिसर्च किया है ना, उससे भी बहुत अच्छा रिजल्ट मिला है।
तो देखो ये क्या है, अप्लाई करोगे ना और इसके ऊपर प्रैक्टिस, थोड़ा टाइम आपको बिताना पड़ेगा, और जैसे जैसे टाइम होगा ना, हम्म
सर मैं तो हाँ, मैं तो सर वैसे भी मतलब ट्रेड लिया हो या ना लिया हो, कोई भी ऐसा रैंडमली कोई चार्ट पे ऐसा एनालिसिस प्रीवियस उसका हिस्ट्री में क्या था, कैसे किया था, वो भी देखता रहता हूँ वैसे अभी फोन में।
हम्म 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 हम्म। तो ये सब चीजें आपको तब आ, समझ में आएंगी, आप हर एक चार्ट के ऊपर अप्लाई करोगे ना तो वो हर एक चार्ट आपको सेम वे में बोलेगा कि ये चीज ही हो रही है इसमें, आपको हर एक चीज अलग अलग देखने की जरूरत ही नहीं पड़ेगी।
हाँ जैसे सर जै, हाँ जैसे सर गेल का मैंने आज स्टार्टिंग में पहले पूछ लिया, उसमें मैंने फोन में उतना देखा नहीं था, फिर आपने बिगर चार्ट पे ऐसे देखा, फिर मैंने घर आके देखा लैपटॉप में, फिर पता चला मैंने वो देखा ना कि उसने कभी वन आवर पे तो की नहीं ऐसा मैंने और, और दो तीन चार्ट है उस पर भी देखा कि मतलब पैटर्न कैसा रहता है पर्टिकुलर कोई एक स्टॉक का कोई एक चार्ट का पैटर्न रहता है कि हिस्ट्री में उसने कैसे वर्क किया है, तो उससे भी काफी पता चलता है।
हम्म हम्म हम्म। राइट राइट। चलो अब प्रीति जी आप बताइए और कैमरा ऑन कीजिए एक बार, जो फीडबैक है वो दीजिए थोड़ा सा कोर्स के रिगार्डिंग, कोर्स कैसा लगा आपको, और जो भी कंटेंट है उसका जो यहाँ पे आ, किस टाइप का है, किस लेवल का है, जो स्ट्रेटजी है डायमंड गेट स्ट्रेटजी वो किस टाइप की है, और मेरे सिखाने का जो तरीका है वो कैसा है। हाँ, इंग्लिश में मैंने आपको वो कंटेंट है वो मैं प्रोवाइड कर दूंगा, कोई इश्यू नहीं है उसमें, ठीक है। प्रीति जी आप सुन रहे हो मेरी वॉइस आ रही है आपके पास?